गर्मियों में milkshake पीना किसे पसंद नहीं होता? तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पुणे की एक बहुत ही फेमस mango मस्तानी की रेसिपी, जो देखने में ही कितनी कलरफुल, कितनी अमेजिंग लग रही है। तो सोचिए इसका टेस्ट कितना अच्छा होगा। तो चलिए बिना देर के रेसिपी देखते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे mango मस्तानी बनाने के लिए हम लेंगे एक पका हुआ आम, और मैंने यहाँ पे ये जो आम लिया है ये 200 ग्राम से ऊपर का आम है। तो इसमें हम चार लोगों के लिए आराम से mango मस्तानी बना सकते हैं। तो आप आम अपने हिसाब से ले लीजिएगा, मतलब जितने लोगों के लिए बनाना हो उस हिसाब से आप आम को ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक लिया है और इसको अब हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इसको कट कर लिया है और एक इतने बड़े साइज़ से कम से कम चार से पाँच लोगों के लिए आराम से बन जाता है। और इसका अब हम जो है पल्प इसका अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे ना मैंने एक प्लेट में इसके सारे पल्प को निकाल लेंगे हम, और जो हम इसका पल्प निकालेंगे ना, इसको हम थोड़ा सा अलग से भी निकाल के रख लेंगे, जो बाद में हमें डेकोरेशन के काम में आएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इसको अलग कर लिया। इसी तरह मैंने सारे mango को अलग कर लिया है। और यहाँ पे मैंने लिया है चीनी। तो चीनी यहाँ पे मैंने छः बड़े चम्मच लिए, क्योंकि ना आम बहुत ज़्यादा मेरा मीठा नहीं था। उसके बाद ये मैंने यहाँ पे थोड़ी सी चेरी ली है, तो लाल वाली हरी वाली थोड़ी सी चेरी ले ली है और थोड़ा सा कटा हुआ आम रख लिया था वो डेकोरेशन के लिए। फिर मैंने यहाँ पे एक मिक्सर जार लिया है और उसमें हम इसमें आम डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने ये सारा आम डाल दिया इसमें, और इसी के साथ अब हम डाल देंगे इसमें दो ice cube. Ice cube optional है, आप चाहे तो डालिए, नहीं तो इसको स्किप कर सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे चीनी डाल दी है और उसके बाद फिर अब हम इसमें डाल देंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने दूध गर्म करके रखा था और ठंडा जब नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे दूध हो जाए ना, फिर आप दूध डाल दीजिएगा। आप चाहे तो यहाँ पे चिल्ड मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे आइसक्रीम डाला है। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच आइसक्रीम डाले हैं। वनीला आइसक्रीम का यूज़ किया, आप चाहे तो mango ice cream भी ले सकते हैं, वनीला का फ्लेवर इसमें ज़्यादा अच्छा लगता है। और उसके बाद फिर हम इसको ब्लेंड कर लेंगे। और ये देखिए हमारा mango मस्तानी बन के रेडी है। तो मैंने यहाँ पे सर्विंग ग्लास ले लिए और उसमें थोड़ा सा आइस क्यूब डाला है और उसके साथ ये देखिए आप कितना थिक और कितना क्रीमी हमारा mango मस्तानी बन के रेडी है। तो इसको अब हम ग्लास में निकाल लेते हैं। और ये बहुत ज़्यादा थिक और बहुत ज़्यादा क्रीमी, आइसक्रीम डालने की वजह से ना फ्रेंड्स ये और भी क्रीमी हो जाता है। और ये देखिए मैंने इसको निकाल लिया। अब हम इसका थोड़ा सा डेकोरेशन करेंगे, जैसे ये देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो बस फ्रेंड्स इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आइसक्रीम। तो यहाँ पे मैंने वनीला आइसक्रीम ही डाला है और यहाँ पे इसमें मैंने आइसक्रीम डाल दिया है। आप चाहें तो यहाँ पे जो भी आपको आइसक्रीम का फ्लेवर पसंद हो वो भी डाल सकते हैं। और उसके साथ अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट। तो यहाँ पे मैंने काजू बादाम और थोड़ी सी किशमिश है वो डाल दिए हैं ऊपर से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, और इसी के इसी के साथ अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चेरी, जिससे ये और कलरफुल हो जाएगा। तो ये देखिए।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पे चेरी डाल दी है। और फ्रेंड्स, गर्मी में ये रेसिपी नहीं ट्राई किया तो क्या ही ट्राई किया। और शेक और milkshake तो सबको ही पसंद आता है। और अगर शेक की बात की जाए तो mango shake तो सबका फेवरेट होता है। तो बस उसके बाद मैंने यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ये कटा हुआ आम ऊपर से डाल दिया है। और ये देखिए ये हमारे mango मस्तानी बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। और ये लग रहा है ना एकदम टेम्पटिंग। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.